लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के लिए सभी राजनीतिक दलों ने अपनी कमर कस ली है। उत्तर प्रदेश में काफी अरसे बाद साथ आए बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी एक साथ रण में उतरने को तैयार हैं। गौरतलब है कि सपा प्रमुख Akhilesh yadav और बसपा अध्यक्ष Mayawati की बैठक में दोनों नेताओं की साझा रैलियों को लेकर बात हुई। जानकारी के मुताबिक सपा प्रमुख अखिलेश और बसपा प्रमुख Mayawati लोकसभा चुनाव के दौरान एक साथ अठारह साझा रैलियां करेंगे। माना जा रहा है कि लगभग हर मंडल में कम से कम एक और मजबूत माने जाने वाले मंडलों में कम से कम दो साझा रैलियां हो सकती हैं। Mayawati और अखिलेश की अठारह साझा रैलियों में से सिर्फ पहली रैली की तारीख का ऐलान हुआ है, जो सात अप्रैल को देवबंद में आयोजित होगी। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल की संयुक्त चुनावी रैली होली के बाद शुरू होगी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इन दिनों संयुक्त रैलियों की शुरुआत सात अप्रैल से होगी। इन रैली में बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो Mayawati, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh yadav और राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष अजीत सिंह संबोधित करेंगे। उत्तर प्रदेश की राजनीति में Mayawati और अखिलेश की यह नई जोड़ी सिर्फ साझा रैलियों में ही नहीं बल्कि चुनाव प्रचार में भी इस्तेमाल होने वाली चीजों में दिखेगी। दोनों की एकता दिखती है पोस्टर्स, बैनर्स और टोपी टी शर्ट के अलावा सभी जगहों पर दोनों नेताओं की साझा तस्वीरें दिखाई दे सकती हैं। आपको बता दें कि उन्नीस सौ तिरानवे के बाद ऐसा पहली बार होगा जब बसपा और सपा के नेता एक साथ साझा रैली करेंगे। इससे पहले उन्नीस सौ तिरानवे में ही कांशीराम और मुलायम सिंह यादव ने साथ में रैलियां की थी। उत्तर प्रदेश में सात चरण में होने वाले लोकसभा चुनाव में दोनों नेता हर चरण में कम से कम दो दो साझा रैलियां करेंगे।
बहुत जल्दी रैलियां भी होंगी, दोनों दल मिलकर के रैली कराएंगे। जगह और तारीख बहुत जल्दी इसकी जानकारी मिल जाएगी। उसी की बातचीत के लिए कल मैं मिला था।
सर, जॉइंट रैलीज होंगी आपकी और Mayawati जी की?
फेसेस में कैसे जॉइंट रैली करनी है उसी पे बातचीत हुई थी और कुछ तारीखें लगभग तय हो गई हैं कि कब शुरू किया जाए। और मैं समझता हूँ नवरात्र जब शुरू होंगे तो दोनों गठबंधन की रैलियां भी शुरू हो जाएंगी।
और यदि इस चुनाव में हमारी पार्टी के लोग पूरे देश में सभी विरोधी पार्टियों के साम दाम दंड भेद आदि हथकंडों से सावधानी बरतते हुए अपनी पूरी सूझबूझ व दमदारी के साथ ये चुनाव लड़ते हैं और साथ ही अपना बेहतर रिजल्ट भी दिखाते हैं, तो फिर मान्यवर श्री कांशीराम जी के प्रति इनकी यही सच्ची श्रद्धा भी होगी।
ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.